हेलो स्टूडेंट्स, तो स्टार्ट करते हैं ब्लॉक केमिस्ट्री का लास्ट चैप्टर, f-Block बोल रहे हैं जिसको, है ना। डी एंड f-Block वैसे एक ही चैप्टर है, लेकिन मैं उसको अलग-अलग वीडियो में बता रहा हूँ। d block का अलग वीडियो है और f-Block का अलग वीडियो है, ठीक है। तो f-Block के को क्या बोलते हैं, पहली बात तो ये, तो f-Block का नाम इनर ट्रांजिशन मेटल्स होता है, इसका नाम एक और होता है इनर ट्रांजिशन मेटल्स। अब एक्चुअल में f-Block में दो सीरीज होती हैं, एक होती है आपकी लेंथेनॉइड और एक एक्टिनॉइड। तो इसमें दो सीरीज हैं, पहले नंबर पर क्या है, लेंथेनॉइड्स, और सेकंड नंबर पर क्या है, एक्टिनॉइड्स, ठीक है। लेंथेनॉइड जो सीरीज है उसका जो ग्रुप नंबर होता है वो थ्री होता है, एक्टिनॉइड का भी ग्रुप नंबर थ्री होता है, और पीरियड नंबर इसका सिक्स। ग्रुप नंबर क्या है इसका, थ्री, इसका ग्रुप नंबर क्या है, थ्री, और पीरियड नंबर इसका क्या है, सिक्स, और इसका पीरियड नंबर क्या है, सेवन, ठीक है। अब लेंथेनॉइड्स में और एक्टिनॉइड्स में कौन-कौन से एलिमेंट आते हैं वो देखो। लेंथेनॉइड्स में आते हैं सीरियम से स्टार्ट होता है, ठीक है, और इसको याद करते जाना, मैं साथ-साथ बोलते भी जा रहा हूं। सीने पर नदियां, प्रेम की समाई, यूँ ही गदगद, तब दिल हुआ, और तुम लाजवाब लगते हो। इस तरीके से याद कर लेना आप, है ना। एटॉमिक नंबर इसका क्या है, फिफ्टी एट, क्योंकि इसके पीछे यहां लेंथेनम होता है, ठीक है, तो लेंथेनम से प्रॉपर्टी रिजेंबल करती है, तो इसलिए इसके आगे की सीरीज को लेंथेनॉइड बोल देते हैं। तो लेंथेनम का एटॉमिक नंबर फिफ्टी सेवन होता है, उसके बाद यहां से शुरू होता है एक्चुअल में, ठीक है, सीरियम से स्टार्ट होता है, लुटेशियम तक जाता है। तो फिफ्टी एट से लेकर ये हो गया आपका सेवेंटी वन, ठीक है, इसके बाद सेवेंटी टू हफनियम का होता है जो कि d block में आता है ना। एक्टिनॉइड्स में क्या स्टार्ट होता है, देखो एक्टिनियम होता है एटी नाइन, इसके बाद से सीरीज स्टार्ट होती है। थोड़े पापड़ यूं नापो, पुराने आम कम बिकेंगे, थोड़े पापड़ यूँ नापो, पुराने आम कम बिकेंगे। कैफे में ऐसे फरमाओ, मैडम नूडल्स लाओ, ठीक है। अब यहाँ जो एटॉमिक नंबर है वो क्या है, 90, 91, 92, 93 ऐसे चलते जाओगे तो ये 103 लॉरेंसियम तक जाता है। तो ये जो मेंबर हैं सीरियम से लेकर लुटेशियम, ये फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज बोल सक-, फर्स्ट इनर ट्रांजिशन सीरीज बोल सकते हो, ये सेकंड इनर ट्रांजिशन सीरीज बोल सकते हो, लेंथेनॉइड और एक्टिनॉइड। एक्टिनॉइड स्टार्ट होता है थोरियम से लेकर लॉरेंसियम तक और लेंथेनॉइड स्टार्ट होता है सीरियम से लेकर लुटेशियम तक। तो पहली बात तो सबसे पहला पॉइंट ये है कि आपको ये याद होने चाहिए, ठीक है, इन सबके एटॉमिक नंबर आपको पता होने चाहिए। 58 यहाँ है तो 59, 60, 61 ऐसे आप चलते जाना 71 तक। यहाँ 90 है तो 91, 92 से आगे बढ़ते जाना, ठीक है। तो ये तो एटॉमिक नंबर की बात हो गई। अब इसमें मेन बात आती है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे लिखना उसकी मैं ट्रिक आपको बता दूँगा, बहुत आसान तरीके से आप याद रख सकते हो, है ना। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पर डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ चुका है। तो इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखो, बहुत छोटा सा चैप्टर है ये, बहुत ही छोटी छोटी चीजें हैं, 3 4 5 प्रॉपर्टीज हैं बस, ज्यादा कुछ इसमें है नहीं, लेकिन जितनी भी हैं वो सारी की सारी इंपॉर्टेंट हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है उसमें से, ठीक है। तो पहले आप ये नोट करो, फिर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताता हूं मैं आपको। तो जैसा कि हमने सीरीज याद कर ली लेंथेनॉइड और एक्टिनॉइड, अब हम आगे बढ़ेंगे और इसमें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पढ़ेंगे। तो मैं अलग-अलग आपको बताऊँगा, पहले मैं लेंथेनॉइड का बताऊँगा फिर एक्टिनॉइड का बताऊँगा। मतलब पहले अपन लेंथेनॉइड पूरा पढ़ लेंगे फिर उसका एक्टिनॉइड पे आएँगे, ऐसा करेंगे अपन, ठीक है। तो लेंथेनॉइड में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो अगर मैं आपसे f block का लिखूं, किसका, f block का general electronic configuration, F block का अगर मैं लिखूं क्या, जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो ये आता है N minus two F one से फोर्टीन, ठीक है, ये हो गया आपका एफ वाला। N minus one D zero से वन, मतलब जीरो और वन दिखेगा आपको, और एन एस टू। अब यहाँ पर एन क्या पुट करना है आपको, जिस भी पीरियड में बिलोंग करता है, तो आपको ये पता है कि ये सिक्स्थ पीरियड में होता है, ठीक है। तो एन अगर यहाँ पर मैं सिक्स रखूँगा तो लेंथेनॉइड्स का, लेंथेनॉइड्स का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आएगा वो क्या आएगा, सिक्स रखोगे तो यहाँ सिक्स रखो तो फोर एफ वन से फोर्टीन, फाइव डी, जीरो वन और सिक्स एस टू, ऐसा दिखेगा जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किसका, लेंथेनॉइड्स का। चलो अब स्टार्ट करते हैं। जैसे अगर मुझे इन सब का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना है तो बहुत आसान है लिखना। पहले आप यहाँ लिख दो फोर एफ, फिर फाइव डी और फिर लिख दो सिक्स एस, ठीक है। लेंथेनम तो लेंथेनॉइड में आता नहीं है तो ये तो अलग है, इसमें आपका जो है वो d block एलिमेंट है ये, ठीक है। तो यहाँ फोर एफ में जीरो रख दो, क्योंकि एफ में कुछ इलेक्ट्रॉन होंगे तभी हम उसको f block एलिमेंट बोलेंगे। तो four F zero, five D one और सिक्स एस टू, तो ये तो आपका अलग है, इसको तो आप ये समझ लो कि ये अलग है इसका कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। Four F zero, five D one, six S two, ठीक है। इसके पहले क्या आ रहा होगा, इसके पहले फिफ्टी फोर जिनॉन का आ रहा होगा, ठीक है। अगर आप पूरा लिखोगे तो क्या लिखोगे, xenon four F zero, five D one, six S two, ऐसा लिखना पड़ेगा। अब यहाँ से मेन स्टार्ट होते हैं आपके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो इसको फॉलो करेंगे, ठीक। तो कैसे आपको करना है, यहाँ लिखो वन, यहां लिखो वन और यहां लिखो टू। फोर एफ में वन, फाइव डी में वन, सिक्स एस में टू, ठीक है। अब यहां वन है, यहां वन है, यहां टू है। अब यहां लिख रहा हूं मैं थ्री, ठीक है, यहां लिख रहा हूं मैं वन और इधर लिख रहा हूं टू। ध्यान से देखना। अब मैं यहां लिख रहा हूं फोर जीरो टू, पैटर्न बनेगा बहुत बढ़िया। Five zero two, six zero two, seven zero two, seven one two, nine zero two. पहले मैं लिख दूं फिर मैं याद करने का तरीका बताता हूं। Ten zero two, eleven zero two, twelve zero two, thirteen zero two, fourteen zero two और फोर्टीन वन टू। अब जरा ध्यान से देखना, अगर मैं f block का पहला एलिमेंट आपसे बोलूं लैंथेनॉइड्स का, तो आप सीरियम से शुरू करोगे ना। तो ये हो गया मेरे पास कौन सा एलिमेंट, पहला। तो आप देखो पहले वाले एलिमेंट और सेवेंथ एलिमेंट और फोर्टीन्थ एलिमेंट, सिर्फ इन्हीं जगह पर फाइव डी वन आ रहा है। ध्यान से देख लो, अब अब कहानी मेन शुरू हुई। देखो फाइव डी वन, बाकी सब जगह जीरो है, फाइव डी वन बाकी सब जगह जीरो है और फाइव डी वन, मतलब सीरियम, गैडोलिनियम और लुटेशियम मींस पहला, सेवेंथ और फोर्टीन्थ, इन एलिमेंट में फाइव डी वन आता है, ठीक। सभी में सिक्स एस में टू है, सभी के सिक्स एस में टू है, तो यहां कोई टेंशन नहीं। एफ में कैसे याद रखोगे, वन, फिर इसके बाद थ्री से शुरू करो, one three four five six seven seven nine ten eleven twelve thirteen fourteen fourteen, मतलब वन के बाद क्या आता है थ्री, तो three four five six seven seven nine ten eleven twelve thirteen fourteen fourteen, ठीक है, मतलब सेवन सेवन दो बार और फोर्टीन फोर्टीन दो बार, और वन के बाद सीधा थ्री आता है, ठीक। तो इस तरीके से आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को याद कर सकते हो, ठीक है। इसको नोट कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि हमने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसका पढ़ लिया, ठीक है, अब ऑक्सीडेशन नंबर हम पढ़ेंगे, उसमें इसकी जरूरत थी इसलिए मैंने इसको रफ नहीं किया, इसमें से ही अपन दिखाएंगे ऑक्सीडेशन नंबर्स, ठीक है, ध्यान से देखना। तो ये तो अपना पहला प्रॉपर्टी हो गया था क्या, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। दूसरे नंबर पर मैं चल रहा हूं ऑक्सीडेशन नंबर पर। लैंथेनॉइड्स में तीन टाइप की ऑक्सीडेशन नंबर होती है, plus two, plus three and plus four, जिसमें से प्लस थ्री वाली मोस्ट कॉमन होती है, ठीक है। प्लस थ्री वाले सभी लैंथेनॉइड्स एग्जिबिट करते हैं। तो मैं यहां लिख रहा हूं तीन टाइप के oxidation number, plus two, plus three and plus four, ये तीन होती हैं। प्लस टू वाली कहां होती है, प्लस थ्री वाली कहां होती है और प्लस फोर वाली कहां होती है, ये ध्यान रखना पड़ेगा। प्लस थ्री वाली जिसमें से सबसे पहले मैं बता रहा हूं, ये मोस्ट कॉमन है। प्लस थ्री वाली क्या है? मोस्ट कॉमन, ये सभी एग्जिबिट करते हैं। तो मैं ऐसे लिख देता हूं, लेंथेनॉइड को एल एन सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं, एल एन प्लस थ्री ऐसा। अब प्लस टू सिर्फ दो होती है। प्लस टू में कौन कौन सी होती है? एक होती है आपकी ई यू और एक होती है आपकी वाई बी, ठीक है। तो जो आपको जिंगल याद था उसी में से याद कर लेना, यूं ही लाजवाब, उसी में से मैंने निकाल दिया है ना। तो ई यू यूं ही और Y B plus, Y B two plus लाजवाब, क्योंकि ये दो इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा तो हाफ फील्ड बन जाएगा और ये दो इलेक्ट्रॉन निकल के फुली फील्ड बना लेगा, है ना। तो ये प्लस टू वाली होती है। अब प्लस टू ऑक्सीडेशन नंबर वाले चाहेंगे कि हम मोस्ट कॉमन प्लस थ्री में जाएं, तो ये खुद ऑक्सीडाइज होना चाहेंगे। अगर ये खुद ऑक्सीडाइज होना चाहेंगे, प्लस थ्री में जाना चाहेंगे, तो ये खुद का ऑक्सीडेशन करने वाले क्या होते हैं? रिड्यूसिंग एजेंट। मतलब ये क्या होंगे? रिड्यूसिंग एजेंट्स, ठीक है। प्लस फोर में चलते हैं। प्लस फोर में कौन कौन से होते हैं? सीने पर नदियां तब दिल, ये ठीक है, उसी जिंगल में से मैंने निकाल लिया ताकि आपको याद रहे, सीने पर नदियां तब दिल। तो ये जो है ये प्लस फोर वाले होते हैं, जिसमें से पीआर से लेकर, मतलब सीरियम को छोड़ दो, तो ये ऑक्साइड के फॉर्म में प्लस फोर एग्जिस्ट करते हैं ना, किस फॉर्म में? एम ओ टू। और प्लस फोर वाले क्या होंगे? प्लस फोर वाले चाहेंगे कि हम कहां पर आए? पीछे आए, प्लस थ्री में आए, मतलब ये खुद का क्या करें? रिडक्शन, मतलब सामने वाले का क्या करें? ऑक्सीडेशन, मतलब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो ये सब क्या हो गए? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स हो गए। समझ गए बात को? अब एक बात आती है सीरियम से रिलेटेड। सीरियम का जो प्लस फोर से प्लस थ्री का स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल है वो होता है पॉजिटिव। तो ये क्या करता है? वाटर को ऑक्सीडाइज कर देता है, लेकिन रेट ऑफ रिएक्शन बहुत ही स्लो होती है, जिस वजह से सीरियम प्लस फोर को एनालिटिकल एजेंट बोलते हैं। मतलब ये गुड एनालिटिकल एजेंट होता है, एनालिटिकल केमिस्ट्री में इसको यूज करते हैं। बस ऐसे याद रख लेना, जानकारी के लिए बता दिया। तो मेन क्या है? Plus two, plus three, plus four, तीन oxidation number, most common plus three वाली है, प्लस टू ये दोनों करते हैं, ठीक है, यूं ही लाजवाब। और प्लस टू वाले चाहेंगे प्लस थ्री में जाना तो ये रिड्यूसिंग एजेंट हो गए, क्यों? खुद को ऑक्सीडाइज कर रहे हैं। प्लस फोर वाले चाहेंगे पीछे आना, मतलब ये खुद को रिड्यूस कर रहे हैं, मतलब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो गए। और इनके ऑक्साइड के फॉर्म में प्लस फोर एग्जिस्ट करते हैं। और सीरियम प्लस फोर के बारे में एक इंफॉर्मेशन एक्स्ट्रा ये थी कि ये गुड एनालिटिकल एजेंट होता है, ठीक है। इसको नोट कर लो, फिर अपन आयनिक रेडियस के बारे में समझेंगे।
चलो आगे बढ़ते हैं, अगली प्रॉपर्टी हमारी आयनिक रेडियाई, ठीक है। आयनिक रेडियाई क्या होता है, जो मोस्ट कॉमन ऑक्सीडेशन नंबर है उसमें कंपेयर कराते हैं, मतलब लेंथेनॉइड्स के प्लस थ्री में, ठीक है। तो अगर मैं आयनिक रेडियस की बात करूँ तो left to right, left to right decreases, ionic radius left to right decreases due to increase in, increase in effective nuclear charge. ये आप जानते ही हो, अपन ने periodic table में ही पढ़ा है। लेफ्ट से राइट साइज यूजुअली डिक्रीज ही होता है ना, क्योंकि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है। और यहां पर एक रीजन और है, due to lanthanoid contraction, lanthanoid contraction. Lanthanoid contraction क्या होता है? Poor screening of, poor screening of या इंपरफेक्ट शील्डिंग, बात बराबर है, poor screening of four F electrons, इसको क्या बोलते हैं अपन? Lanthanoid contraction. आपको पता है स्क्रीनिंग का ऑर्डर क्या होता है? एस की सबसे ज्यादा होती है, फिर पी, फिर डी और फिर क्या आता है? एफ। तो यहां पर एफ इलेक्ट्रॉन की पुअर स्क्रीनिंग होती है। ये मैंने किसका ऑर्डर लिखा? स्क्रीनिंग का, वैसे आपको याद भी है ये, ठीक है, स्क्रीनिंग का ऑर्डर। तो एफ वाले बहुत ही कम स्क्रीनिंग करते हैं, लेकिन एटॉमिक नंबर तो बढ़ता ही है, मतलब इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ जाता है, साइज कम हो जाता है। तो लेफ्ट टू राइट क्या होता है? डिक्रीज। इसमें आप लेंथेनॉइड को भी ले सकते हो, लेंथेनाइड जो है ना एल ए। तो अगर मैं पूरा का पूरा ऑर्डर आपको लिख के बताऊं तो कुछ इस तरीके से चलेगा, ठीक है। थोड़ा सा लिख देता हूं, एल ए प्लस थ्री, फिर उसके बाद सीरियम प्लस थ्री, फिर P R plus three and so on, decrease होता जाएगा कहां तक? एल यू प्लस थ्री तक, ठीक है। इस तरीके से ऑर्डर होगा इसका, ठीक। आगे बढ़ते हैं, कुछ केमिकल रिएक्शन डिस्कस करनी है इसकी, वो भी देख लो, बहुत आसान है। मैक्सिमम रिएक्शन इसकी एल्यूमिनियम जैसी है, एल एन को एल्यूमिनियम मान के आप आंसर लिखते जाओ। जैसे लेंथेनॉइड की रिएक्शन ओ टू के साथ, तो एल्यूमिनियम की ओ टू के साथ सोचो क्या होती थी, ए एल टू ओ थ्री, तो यहाँ L N two O three, L N two O three. Sulphur oxygen एक ही टाइप का ही है, तो एल एन टू एस थ्री, ठीक है। एल्यूमिनियम एसिड के साथ क्या एच टू गैस निकालेगा, एल एन एसिड के साथ एच टू गैस निकालेगा, इस तरीके से, है ना। एक्स टू के साथ एल्यूमिनियम हेलोजन के साथ ए एल एक्स थ्री बनाता है, यहाँ एल एन एक्स थ्री बनेगा। नाइट्रोजन के साथ एल्यूमिनियम क्या बनाता है, ए एल एन, यहाँ एल एन एन बनेगा, ठीक है, नाइट्राइड। वाटर के साथ एल एन एल्यूमिनियम क्या बनाएगा, A L O H whole thrice, यहाँ L N O H whole thrice, ठीक है। इस तरीके से कनेक्ट करके याद रख सकते हो, प्लस एच टू गैस निकलेगी। यहाँ कार्बन में थोड़ा अलग टाइप का है, ठीक है। ये कार्बन के साथ इस टेम्परेचर पर बनाता है एल एन सी टू। इसके अलावा और भी कार्बाइड होते हैं लेंथेनॉइड के, लेकिन इस टेम्परेचर पर ध्यान रखना क्या होता है, एल एन सी टू होता है, ठीक है। तो ये कुछ केमिकल रिएक्शंस हो गई, फटाफट से नोट करो फिर आगे बढ़ते हैं।
तो चलो लेंथेनॉइड के कुछ जनरल पॉइंट लिख लेते हैं, जनरल कैरेक्टरिस्टिक या जनरल प्रॉपर्टीज। जैसे पहला पॉइंट ये है इसमें कि all lanthanoids are silvery white soft metals, silvery white soft metals होते हैं। लेकिन इसमें से एक आपको ध्यान रखना है, समरियम, जो बहुत ही ज्यादा हार्ड होता है, ठीक है, बहुत हार्ड होता है। यहां लिख देता हूं मैं, ब्रैकेट में लिख देता हूं, S M is, but S M samarium is steel hard, बहुत ही ज्यादा हार्ड होता है ये, due to number unpaired electron की वजह से, मैक्सिमम अनपेड इलेक्ट्रॉन की वजह से एस एम में होते हैं जो, उस वजह से ये स्टील हार्ड होता है, क्योंकि मेटेलिक बॉन्डिंग बहुत स्ट्रांग होती है, due to strong metallic bond. और मेटेलिक बॉन्ड किस वजह से बनता है? अनपेड इलेक्ट्रॉन की वजह से बनता है, ठीक है। तो due to strong metallic bond की वजह से ये स्टील हार्ड होता है, बहुत ज्यादा, सभी में सबसे ज्यादा हार्ड यही होता है, और बाकी सारे सिल्वरी वाइट और सॉफ्ट मेटल होते हैं। Point number two, except L A three plus, ठीक है, इसको भी अपन इंक्लूड कर ले रहे हैं यहां पर, except L A three plus and L U three plus, all are coloured. मतलब इसके अलावा जितने भी लेंथेनॉइड्स हैं वो सब क्या होते हैं? कलर्ड होते हैं। यही दोनों क्या होते हैं? कलरलेस। क्योंकि ये क्या होगा, एल ए प्लस थ्री और एल यू प्लस थ्री में क्या हो जाएगा कि एफ में इलेक्ट्रॉन बचेंगे नहीं। जब इलेक्ट्रॉन आपके पास बचेगा तभी तो उसका एक्साइटेशन होगा। आप जानते हो कलर किस वजह से आता है, लोअर एनर्जी से हायर एनर्जी में इलेक्ट्रॉन जाता है, जब हायर से लोअर में आता है तो रेडिएशन एमिट करता है, जिसके अकॉर्डिंग आपको कलर दिखते हैं। तो एल ए प्लस थ्री और एल यू प्लस थ्री, ये इनमें अनपेड इलेक्ट्रॉन बचते ही नहीं ना, इसमें इलेक्ट्रॉन बचेगा नहीं एफ में। तो एक्सेप्ट एल ए प्लस थ्री और एल यू प्लस थ्री सभी क्या है, कलर्ड हैं। ये दोनों क्या है, कलरलेस हैं, ठीक। पॉइंट नंबर थ्री इधर लिख देता हूं। पॉइंट नंबर थ्री ये क्या कहता है कि एफ जीरो टाइप, ऐसे लिख देता हूं, except, except F zero type, ठीक है। एफ जीरो टाइप में अपन कौन कौन से ले सकते हैं, इसमें ले रहे हैं अपन lanthanum plus three and cerium plus four, ठीक। Except F zero type and F fourteen type, मतलब जिसमें अनपेड इलेक्ट्रॉन होंगे नहीं, एफ जीरो टाइप में भी अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं होंगे, एफ फोर्टीन टाइप कॉन्फ़िगरेशन में भी अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं होंगे। इसमें क्या रख सकता हूं मैं, Y B two plus and L U three plus, ठीक है। अगर अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं है, मतलब ये तो डायमैग्नेटिक है, इसके अलावा सारे क्या होंगे, पैरामैग्नेटिक। तो except F zero and F fourteen all are पैरामैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक। ये क्या होते हैं? डायमैग्नेटिक होते हैं। बाकी सारे क्या होते हैं? पैरामैग्नेटिक, ठीक है। Point number 4, basicity, basicity of lanthanoids decreases from left to right. Left to right जाओगे बेसिसिटी डिक्रीज होगी due to, due to decrease in size. Size decrease होगा तो बेसिसिटी भी क्या होगी? डिक्रीज। आसानी से OH ग्रुप नहीं निकल पाएगा। और बेसिसिटी किसकी कंपेयर करा रहे हैं? ट्राई वाले हाइड्रोक्साइड, मतलब L A O H whole thrice इस टाइप से, है ना। यहां से चलो आप कहां तक, L U O H whole thrice तक, सब आएंगे यहां पे बीच में, सी ओ एच होल थ्राइस वगैरह ये, ठीक है। तो लेफ्ट टू राइट बेसिसिटी लिख रहा हूं मैं, बेसिसिटी डिक्रीजेस, ठीक है, on moving from left to right. Point number 5 लिख रहा हूं मैं, hardness is directly proportional to atomic number. Atomic number बढ़ता है तो हार्डनेस बढ़ता है, लेकिन ये ध्यान रखना समरियम सबसे ज्यादा हार्ड होता है। Point number 6, alloys of lanthanoids are called, are called misch metals, ठीक है। लेंथेनॉइड का जो अलॉय होता है उसको बोलते हैं क्या? मिश मेटल बोलते हैं। इसमें क्या होता है? इसमें 95% क्या होता है? लेंथेनॉइड होता है, और 5% के अप्रॉक्स होता है इसमें आयरन, ठीक है, विद सम ट्रेसेस ऑफ, बहुत ही छोटी क्वांटिटी है ना, with some traces of sulphur, carbon, calcium, ETC, इस टाइप के एलिमेंट के साथ मिक्सचर बनाते हैं। और मैग्नीशियम जो, मैग्नीशियम का जो अलॉय होता है मिश मेटल्स, उसको बुलेट्स में भी यूज करते हैं अपन, ठीक है। तो बस ये ध्यान रखना कि लेंथेनॉइड्स के जो अलॉय होते हैं उसका नाम क्या होता है? मिश मेटल्स होता है, ठीक है। इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। तो चलो आगे बढ़ते हैं। f block की सेकंड सीरीज है जिसको बोलते हैं एक्टिनॉइड्स, ठीक है। तो ये इनर ट्रांजिशन में सेकंड नंबर पे आती है, पीरियड नंबर इसका 7 है और ग्रुप नंबर 3 है। स्टार्ट करते हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। सबसे पहली property electronic configuration, general electronic configuration क्या था तुम्हारा? N minus two F one से fourteen, N minus one D zero one और एन एस टू, यही था। तो यहां पर एन सेवन पुट करना पड़ेगा, पीरियड नंबर 7 है। तो फोर एफ वन से फोर्टीन एक्टिनॉइड्स का आ जाएगा ये, है ना।
और सॉरी फोर नहीं फाइव सेवन पुट करोगे ना तो फाइव एफ वन से फोर्टीन, सिक्स डी जीरो वन और सेवन एस टू, ये इसका कॉन्फ़िगरेशन आपका बनेगा। अब ध्यान से देखो, इन सभी में जो एक्टिनियम है वो f block में नहीं आता, तो उसको हम इसलिए रखते हैं क्योंकि वो प्रॉपर्टी रिजेंबल करती है। एक्चुअल में थोरियम से स्टार्ट होता है ये, ठीक है। तो एक्टिनियम का कॉन्फ़िगरेशन तो सीधा सीधा सा ये है कि फाइव एफ में जीरो, सिक्स डी में वन और सेवन एफ में टू, सेवन एस में two, five F zero, six D one, seven S two, ये अलग कर दो अब यहां से, ठीक है। अब कहानी यहां से स्टार्ट होती है। सभी में सेवन एस में टू टू है, तो ये मैं सभी में टू टू कर देता हूं पहले से ही। सभी में सेवन एस फुल है, मतलब टू है उसमें, तो ये तो भाई साहब हो गया अपना सेवन एस टू सभी में। अब फाइव एफ सिक्स डी यहां कुछ चेंज आता है, कैसे ध्यान से देखना। थोरियम में फाइव एफ जीरो होता है और सिक्स डी टू होता है, यहां जीरो यहां टू, मतलब यहां पर कॉन्फ़िगरेशन में एक्सेप्शन एक तरीके से हम बोल सकते हैं। एक ये होता है, एक ये होता है, एक ये होता है और एक ये। थोड़े पापड़ यूं नापो यहां तक और ये और एक लास्ट वाला, ठीक है। यहां एक्सेप्शन आपके आएंगे, किस तरीके से आएंगे वो मैं कैसे लिख रहा हूं ध्यान से देखना। यहां जीरो, यहां टू, यहां टू था, तो देखो सेवन एस तो भूल जाओ, सब में टू टू है। अब सिक्स डी में क्या करना है ध्यान से देखना जरा। सिक्स डी में यहां पर इस जगह एक आएगा, थोरियम में तो दो आ रहे थे, इधर एक, इधर एक, इधर एक, जहां मैंने ब्रैकेट नहीं किया है ठीक, वहां पर जीरो जीरो, और जहां पर मैंने ऐसा बॉक्स सा बनाया वहां वन। तो जहां नहीं किया है वहां जीरो जीरो और जहां किया है वहां वन, ठीक है। अब फाइव एफ में कितने भरने हैं ध्यान से देखना जरा। यहां आएगा दो, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। फाइव एफ में दो, फिर तीन, चार, छह, सात, सात, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, चौदह, इस तरीके से फिल करना है, ठीक है। तो बहुत आसान है या-, याद रखना। देखो सीधी सी बात है, जो ये कॉन्फ़िगरेशन है इसके पीछे क्या आता है तुम्हारा, इन कॉन्फ़िगरेशन के पीछे जो लगाते हो ना inert gases वाला, inert gases आता है आपका 86 रेडॉन का, ठीक है। 86 के बाद आप बढ़ोगे तो दो ये हो गए 88, 89 हो गया, तो ये इसका हो गया 88, 90 ये इसका हो गया 88, 89, 91, इस तरीके से आप बढ़ते जाओगे, ठीक है। 88, ठीक है, 89, 92, 88, 89, 93, इस तरीके से आप ऐड कर दोगे तो सारे बन जाएंगे। तो फिर से बता देता हूं, सेवन एस में सभी में टू टू, सिक्स डी में देखो एक्टिनियम तो अलग कर दो, ठीक है, सिक्स डी में यहां से शुरू करोगे टू वन वन वन, मतलब जितने भी मैंने ये ब्रैकेट वाले बनाए हैं यहां पर वन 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 आता है, और प्लूटोनियम से लेकर एनओ तक जीरो जीरो है, और लास्ट वाले में वन है, और यहाँ बीच में सीएम में वन है। मतलब अल्टीमेटली आपको एक तरीके से याद ही रखना, बस मैंने एक पैटर्न थोड़ा सा बनाने की कोशिश की है, उस तरीके से आप याद रख सकते हो। लेकिन आप चाहो तो सारे के याद मत रखो, ये जो सीएम है ये वाला याद रखना, गैडोलिनियम वाला याद रखना और जनरल याद रखना, ठीक है। इतने सारे याद नहीं भी करोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी मैंने एक बार बता दिए, ठीक है। इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। सेकंड है इसमें प्रॉपर्टी ऑक्सीडेशन नंबर, ठीक है। तो सेकंड नंबर पे हम क्या पढ़ रहे हैं, ऑक्सीडेशन नंबर के बारे में पढ़ रहे हैं। ऑक्सीडेशन नंबर में अगर बात करें तो जनरल ऑक्सीडेशन नंबर जो होती है वो होती है प्लस थ्री, लेकिन प्लस फोर से लेकर प्लस सेवन तक भी एग्जिबिट करती है यहां पर, ठीक है। बस आपको अगर इतना भी याद है तो काम हो जाएगा। प्लस थ्री जनरल होती है और फोर से लेकर सेवन तक भी होती है। लेकिन मैं एक बार लिख देता हूं सारी ऑक्सीडेशन नंबर क्या क्या होती है। देखो एक्टिनियम में तो तीन इलेक्ट्रॉन यहां पर हैं तो इसकी तीन होगी, इसमें चार इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे तो स्टेबल बन जाएगा तो चार होगी, ठीक है। तो एक्टिनियम की तीन, इधर डैश लगा रहा हूं, थोरियम की तीन नहीं, ठीक है। बाकी सभी की क्या है तीन, ऑक्सीडेशन नंबर बाकी सभी की क्या है प्लस थ्री, तो बाकी सभी की ऑक्सीडेशन नंबर क्या है प्लस थ्री। यहां पर फोर से स्टार्ट कर दो, कहां से, थोरियम फोर, यहां से लेकर बीके तक प्लस फोर होती है, बीके तक क्या है प्लस फोर होती है, ठीक है। और पीए से लेकर एएम तक फाइव, पीए से लेकर एएम तक क्या होती है पांच, यू से लेकर एएम तक होती है छह, और एनपी और पीयू की होती है सात, ठीक है। इनको अगर नहीं याद करना कोई दिक्कत नहीं, अगर हो जाते हैं याद तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, है ना। बस ये ध्यान रखना कि ऑक्सीडेशन नंबर क्या थ्री होती है जनरल, और फोर से लेकर सेवन तक भी एग्जिबिट करती है, ठीक है। और ये सभी एलिमेंट क्या है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट होते हैं। और यूरेनियम के बाद से, मतलब यूरेनियम ऑनवर्ड्स सभी को बोलते हैं ट्रांस यूरेनिक एलिमेंट, मतलब नेपच्यूनियम से लेकर लॉरेंसियम तक क्या बोलते हैं, ट्रांस यूरेनिक एलिमेंट्स, ठीक है। ये ध्यान रखना आप, इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं, एक दो पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। साइज के बारे में अगर हम बात करें एक्टिनॉइड के, तो left to right, left to right size decreases, size decreases. और रीजन आपको पता है, due to increase in effective nuclear charge. तो अट्रैक्शन बढ़ेगा तो साइज क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। लेकिन यहां पर जो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है वो किस वजह से बढ़ता है, हम ऐसा भी लिखते हैं due to actinoid, due to actinoid contraction, Lanthanoid contraction क्या था? फोर एफ के इलेक्ट्रॉन पुअर स्क्रीनिंग करते हैं, और एक्टिनाइड कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है? Poor screening of, poor screening of five F electrons. इसको हम क्या बोलते हैं? एक्टिनाइड कॉन्ट्रैक्शन बोलते हैं। इस वजह से ऐसा होता है, ठीक है। कोई जनरल प्रॉपर्टीज लिख लेते हैं, जैसे पहले नंबर की प्रॉपर्टी क्या है? नंबर वन प्रॉपर्टी है all are paramagnetic. Second, all are silvery white metal, silvery white metal. Third, they get tarnished on exposure to alkali, base के साथ रिएक्शन होती है तो टार्निश हो जाते हैं। फोर्थ पॉइंट ये है कि all are radioactive, all are radioactive and atomic number 92 onwards all elements are called transuranic element, transuranic element. अभी थोड़ी देर पहले मैंने बोला भी था, वो यहां लिख दिया, ठीक। Point number 5, they react with, they react with boiling water, boiling water to form mixture of oxides and hydrides, ठीक है। बॉइलिंग वाटर के साथ ऑक्साइड और हाइड्राइड का मिक्सचर बनाते हैं। Sixth, almost all metals all are react with, reacted with non metals at moderate temperature. सभी नॉन मेटल के साथ रिएक्ट करते हैं टेम्परेचर। एंड एक लास्ट पॉइंट ये है कि HCl के साथ रिएक्शन हो जाती है लेकिन HNO3 के साथ रिएक्शन नहीं होती, क्योंकि प्रोटेक्टिव फिल्म ऑफ ऑक्साइड बन जाती है, ठीक है। ये पॉइंट हम लिख रहे हैं कि all are reacted with HCl but effect with HNO3 is small, मतलब बहुत ही माइन्यूट अपन बोल सकते हैं रिएक्शन हो रही है, मतलब एक तरीके से बोलते हैं कि हो ही नहीं रही है ना। But effect with HNO3 is small due to the formation of ऑक्साइड लेयर, ठीक है, प्रोटेक्टिव ऑक्साइड लेयर हम बोल देते हैं। तो बहुत ही बेसिक सी प्रॉपर्टी है सारी, आपको वैसे भी एक बार रीड कर लोगे तो समझ में आ जाएगा। तो ये कहानी हो गई हमारे d block, f block की कंप्लीट, पूरा p block हो गया हमारा, s block हो गया, hydrogen हो गया, बहुत सारी चीज़ें हमने पढ़ ली इतने कम टाइम में, ठीक है। तो इसको अच्छे से रिवाइज करो ब्लॉक केमिस्ट्री में, ठीक है, अच्छे से बिल्कुल प्रॉपर तरीके से एक एक बार वीडियो को अच्छे से देख लो पूरा अच्छे तरीके से, और फिर उसको बार बार रिकॉल करो, ठीक है। जरूरत पड़े तो वीडियो को बार बार देखो, जितनी बार देखोगे उतना जल्दी जल्दी याद होगा। आपके पास ऑप्शन है भाई, पूरा का पूरा लेक्चर आपके पास रिकॉर्डेड पड़ा ही हुआ है, यूट्यूब पे गए फटाफट से चैनल खोला और शुरू हो गया, रिवीजन करना तो बहुत आसान हो गया है, है ना। तो अच्छे से पढ़ो पूरा। अपन यहाँ पे इसको रोकते हैं, F block complete, d block complete, p block complete, s block complete, hydrogen complete. अब हम metallurgy स्टार्ट करेंगे, ठीक, नोट करो इसको, मिलते हैं metallurgy में।